हेलो और वेलकम गाईस अगेंड टो डिजिटल वेग्यानिक मैसेल्स मानविंदर चौधरी और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा क्या फू बॉक्स प्लगिन की हेल्प से आपकी इमेज जो आपने इमेज ग्यलरी हमने लाश्ट वीडियो में बनाने सिखाया थ उसमें आप एक लाइट बॉक्स कैसे एड कर सकते हैं तो लाश्ट वीडियो गर आपने देखी नहीं है तो हमने लाश्ट वीडियो में फू गैलरी एक प्लगिन है उसकी मदद से अपने यहां पर गैलरी बनाना मैंने आपको यहां पर बताया था और उसमें फू बॉक्स आपसंथा याने कि लाइट बोक्स वाला ऑप्संथा वह आपको इनेवल करने का मैंने कहा था कि नेक्स बीडियो बताऊंगा तो लाइट वाक्स क्या होता है जैसे कि हम यहां पर एक किसी भी इमेज पर क्लिक कर देखते हैं तो वो जुब हमारे उसी टेमें आफिर हो सकता तो इसी पेज़ पर ओपा नो एक lightbox की तरह से तो उस इसको कहते है lightbox और वो जो functionality है वो यह फू box plugin की help से आप यहाँ पर लिख कर सकते ही ने वर चलिए सबसे पहले तो हम चलते हैं आपको plugin कौन से install करना है तो हमारा यह वाला plugin होता है फू box lightbox and model pop-up wordpress plugin इसका नाम फू box है यह वाला plugin आपको install कर लेना होगा अगर आपने हमारी लास्ट वीडियो देखी है तो वहाँ पर हमने आपको यह फू गैलरी नमका एक plugin इस्टल करवाया था तो अगर आपको यह वाला plugin है यूज करें तो ही आपको फू box वाला plugin यूज क में जाकर add new करके वहाँ पर name को paste करने की बाद कर सकते हैं बड़ मैं आपको यहां से में extensions में जाके दिखाता हूं कि आपके extensions में जाके कैसे आप एक plugin इस्टल कर सकते हैं तो सबसे पहले तो आपको यहां पर नीचे आना नीचे आपको एक फू box नाम का एक लेकिन extension के अंदर download करने को option आएगा simply download पर क्लिक करने के बाद आपको ok पर क्लिक कर देना है और यह downloading start हो जाएगी एक बार download हो जाए तो आपको यहां पर activation को भी option आ जागा तो एक बार इसे download हो जाने दीजे फिर में बताता हूं कि आगे आपको क्या करना है जैसे कि आप देख सकते कि हमारा जो extension है वो successfully download हो जाका है अब उसको यहां पर आपको activate immediately को option यहां पर दिखाएगा और नीचे भी आपको एक activate को option दिखा देगा यहां पर पहले download को option दिख रहा था लेकिन आप activate को option दिख रहा है तो आप यह चाहें तो यहां से एक्टिवेट कर सकते हैं वरना आप यहां से भी activate कर सकते हैं लेकिन अगर आप चाहें तो plugins में जाने के बाद install plugin में जाकर वहा अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा कि आप कैसे आपके एकिमेध ग्यालरी कर सकते हैं इस प्लगिन की हल पसे आप बूरा यहां पर देख सकते हैं, आपको ये जनरल के अंदर में lightbox का एक option मिल जाएगा, lightbox में click करने के बाद आपको full box नाम का ये plugin है, इसको click कर देना है, यह राफडेट का अप्डेट का option को देखने का मिलता, आपको simply update पर click कर देना, और बस यहां पर आपका काम पूरा हो गया, अ यहां पर इमेज पर कर रहा तो एक झील पेज पर ही ओपन हो रहे हैं आप दीख सकते luminos को dat है, यह सक्थ है इस dedic कुछ इस तरह से उपन होगी, ऊसकी बाद कोई भी यहापर चाहिए, तो के दूसरी सारी images भी देख सकता है और यह हमारा cut का button है तो दोस्तों यही सारे changes आपको देखने को मिलतने हैं अगर आप एक lightbox यूज करेंगे तो आपको इस तरह से दिखने के मिलागा वरना आप lightbox की बिना ही आप एक image gallery create करेंगे तो आपका यह जो image है वो नए tab में ही नए या फिर नए window में open होगी तो इसे दरह से आपको lightbox implement करना रहता है अपने फू गैलरी में फू बॉक्स प्लगिन की help से मैंने आपको बता दिया कि आप कैसे अपने website में lightbox implement कर सकता है काफी बहुती खुबसूरत देखने में लगता है यह